दोस्तों, अगर आप रेलवे के Group d या ntpc की एग्ज़ाम तैयारी करते हैं तो आपको ज़रूर इच्छा होगा कि Group d का एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि Group d का फॉर्म 2019 में भरा गया था, जो कि अभी तक इसका एग्ज़ाम नहीं हुआ। आज हम बताएंगे कि इसका एग्ज़ाम कब होगा, पीयूष गोयल ने क्या बोला। तो इसके बारे में जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Group d का एग्ज़ाम जो है वो ntpc के बाद होगा, लेकिन कब होगा इसी की जानकारी आज हम देखेंगे कि इसका एग्ज़ाम जो है कब होगा। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और हमारे साथ बने रहें। रेलवे ने जारी किया नया नोटिफिकेशन, एग्ज़ाम डेट पर दी जानकारी। rrb ntpc और Group d cbt1 जो कि ntpc छठे चरण की आखिरी परीक्षा 8 अप्रैल को आयोजित की गई थी, जिसके बाद से छात्रों के लिए कोई अप टू डेट जारी नहीं किया गया। जिन उम्मीदवारों की परीक्षा इन छः चरणों में नहीं हुई थी वे अपनी पहली परीक्षा को लेकर संशय में थे। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है rrb ntpc और rrc group D. Railway भर्ती आरआरबी ने ntpc तथा Group d परीक्षा के संबंध में एक नया नोटिफिकेशन जारी किया। बोर्ड ने जानकारी दी है कि देश में जारी कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते इस भर्तियों के लिए सीबीटी वन परीक्षा पर रोक लगा दी गई। बता दें कि rrb ntpc cbt1 परीक्षा के छः चरण पूरे हो चुके हैं, जिसके बाद से ही आगे के अप टू डेट्स का इंतजार कर रहे हैं। छठे चरण की आखिरी परीक्षा 8 अप्रैल को आयोजित की गई थी, जिसके बाद से छात्रों के लिए कोई अप टू डेट जारी नहीं किया गया। जिन उम्मीदवारों की परीक्षा इन छः चरणों में नहीं हुई थी वे अपने पहले चरण की परीक्षा को लेकर संशय में थे। इसके साथ ही rrb group d की पहले चरण की परीक्षा भी मई में शुरू होनी थी, यानी Group d की जो परीक्षा है वो मई में शुरू शुरू होनी थी। नेक्स्ट है जिस जिसके बारे में बोर्ड ने कोई जानकारी नहीं दी थी। आरआरबी ने लगभग दो महीने बाद छात्रों के लिए जानकारी जारी की है। जारी नोटिस में कहा गया है कि सीबीटी वन परीक्षा को अलग अलग राज्यों में लागू कोरोना लॉकडाउन और अन्य पाबंदियों के चलते रोका गया है। छात्रों को सूचित किया जाता है कि राज्य में जारी प्रतिबंधों में ढील मिलने के बाद एग्जाम फिर से शुरू की जाएगी। नए एग्जाम डेट की जानकारी बोर्डों की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी की जाएगी।
एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड एग्ज़ाम से चार दिन पहले जारी किए जाएंगे। बोर्ड की तरफ से छात्रों की एग्ज़ाम सिटी और डेट की जानकारी पहले जारी की जाएगी। छात्र अपने रजिस्ट्रेशन नंबर की मदद से लॉगिन कर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। Group d ntpc के बाद एग्ज़ाम होगा, क्योंकि ntpc का सेवन फेज जो है वो बाकी है, उसके बाद ही Group d का एग्ज़ाम लिया जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हैं कि साइंस Group d का प्रीवियस ईयर का एमसीक्यू करें तो हमारे यूट्यूब पर प्ले लिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, जो कि बायोलॉजी का, फिजिक्स का और केमिस्ट्री का पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ यानी पैंतालीस सौ एम सी क्यू है, जो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा चैनल न्यू है और आप लोग को सपोर्ट चाहिए।